सो हाय गाइस, कैसे हो? dragonball Heroes की मांगा रिलीज हो चुकी है जापान में। दोस्तों ये मांगा ऑफिशियल है dragonball Heroes की, जो एक्सक्लूसिवली जापान में ही रिलीज होती है। ये मांगा हमें वर्ल्ड वाइड देखने को नहीं मिलती है। सो गाइस, फिर भी हमारे पास इसके कुछ लीक्स आ चुके हैं और आने वाला एपिसोड इस पर ही बेस्ड होगा। तो बिना किसी देरी के मैं इस चैप्टर की शुरुआत करता हूँ। दोस्तों मांगा की कवर पेज में हमें फू नजर आता है अपने डार्क लॉर्ड के अवतार में। काफी कमाल का डिजाइन है दोस्तों यहाँ पे फू का। और मांगा में हमें ये देखने को मिलता है कि S S G four Broly versus S S G four Vegito होता है। दोनों काफी एकदम कमाल की लड़ाई है दोस्तों दोनों के बीच में। दोनों अपने लिमिट ब्रेक फॉर्म में है। और यहाँ पे हमें ये देखने को मिलता है कि वेजिटो अभी भी वहां पर है। दोनों टीम अप करते हैं अगेंस्ट ब्रॉली। दोनों अपनी स्वॉर्ड निकालते हैं, स्पिरिट स्वॉर्ड, और उतने में हमारा Vegito Defuse हो जाता है। हमें ये देखने को मिलता है मांगा में। अब मैं ये नहीं जानता कि ये लोग एनिमी में इसे कैसे एग्जीक्यूट करेंगे। क्या वेजिटो फू को हराने के बाद डिफ्यूज होगा या बीच में ही डिफ्यूज हो जाएगा, लेकिन मांगा में हमें इसे डिफ्यूज होते हुए देखने को मिलता है। अगले सीन में हमें यह देखने को मिलता है कि फू भी बैटलफील्ड में एंटर करता है, लेकिन इतने में उसे देमीगुरा रोक लेता है अपनी जंजीरों से। दोस्तों थोड़ा रिसर्च करने के बाद मुझे ये पता चला है कि देमीगुरा की जंजीरों में उतनी ताकत है जो डार्क लॉर्ड की पावर को कंट्रोल कर सके या उसे लिमिट कर सके, लाइक उससे उसे कोई हानि ना हो। सो ये इंटरेस्टिंग चीज़ें हमें देमीगुरा से देखने को मिलती है। दोस्तों हमें ये नहीं बोलना है कि देमीगुरा वही शख्स है जिसने हार्ट्स को रिलीज किया था dragonball Heroes में। जब हार्ट्स you know मर जाता है तो उसे हमने देखा था कि वो प्रिजन में बंद था। और आने वाले नेक्स्ट सीन में हमें ये देखने को मिलता है कि हार्ट्स कंबर के साथ है, लेकिन बीच में हार्ट्स प्रिजन से एस्केप कब हुआ ये हमें एनिमे में देखने को नहीं मिला। हालांकि मांगा में हमें ये देखने को मिला कि देमीगुरा ने ही उसे रिलीज किया था वहां से। अगले सीन में हमें यह देखने को मिलता है कि गोकू अपने यूनिवर्स में वापस आ जाता है। दोनों डिफ्यूज हो चुके हैं, Vegito Defuse हो चुका है और गोकू एंड वेजिटा एक अपने ही कैप्सूल कॉर्प के पार्क में पड़े हुए हैं एकदम आराम से। ये काफी सिमिलर सीन है जब टूर्नामेंट ऑफ पावर में गोकू जीत जाते हैं तो सारे एकदम रिलैक्स हो जाते हैं। ये पर्टिकुलर सीन है, लेकिन हमें यह नहीं भूलना है कि फू कामयाब हो चुका है एक न्यू यूनिवर्स क्रिएट करने में। और दोस्तों आने वाले dragonball Heroes में हमें बहुत से न्यू कैरेक्टर्स देखने को मिलेंगे जो हम जानते हैं कि गेम में ऑलरेडी एग्जिस्ट करते हैं। तो ये एनिमी में इनका एंट्रेंस मेरे हिसाब से न्यू यूनिवर्स से ही होगा। सो गाइस, कैसा लगा आपको ये मांगा, जरूर नीचे कमेंट कीजिए। दोस्तों आपके मन में सवाल आया होगा कि वेजिटो स्पिरिट स्वॉर्ड का इस्तेमाल कैसे कर सकता है। जैसे फाइनल कामेहामेहा है तो हमें समझ में आता है कि फाइनल फ्लैश है और कामेहामेहा है, लेकिन ये स्पिरिट स्वॉर्ड कैसे हो सकता है, क्योंकि दोनों ये इस्तेमाल ही नहीं करते, हमने आज तक नहीं देखा है एनिमी में। लेकिन दोस्तों मांगा में during tournament of power Vegeta stage के बाहर चले जाता है, लेकिन वो अपने स्पिरिट स्वॉर्ड की मदद से वापस आ जाता है। तो हमें ये पता चलता है कि वेजिटा का वो हथियार है और वेजिटा स्पिरिट स्वॉर्ड का इस्तेमाल करता है, इसीलिए हमें ये स्पेसिफिक स्पिरिट स्वॉर्ड वेजिटो में देखने को मिलती है।